Hello friend, the Gulf technical में आपका स्वागत है और हमेशा की तरह एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो लिफ्टिंग प्लान के बारे में है। तो सबसे पहले मैं एक कैटेगरी की तरफ चलूं कि आज हमने क्या क्या बताना है इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले हम एक बेसिक लिफ्टिंग प्लान के बारे में बताएंगे कि हमें किस तरीके से एक बेसिक प्लान बनाना है। उसके बाद सेकंड जो है वो क्रिटिकल लिफ्टिंग के बारे में होगा, एक क्रिटिकल लिफ्टिंग हमें किस तरीके से बनाना है। उसके बाद जो थर्ड रहेगा वो टेंडम लिफ्टिंग। टेंडम लिफ्टिंग के बारे में हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और वो लिफ्टिंग प्लान हमें कैसे बनाना है, तो इस वीडियो के अंदर यही सब कुछ होगा। और लोड चार्ट क्या होगा, डायग्राम क्या होगा और हम किस तरीके से उस लिफ्टिंग प्लान को करते हैं, तो सारा कुछ इस वीडियो के अंदर है। काफ़ी इंतज़ार के बाद ये वीडियो आप लोगों के लिए आया है। इसमें काफ़ी मुझे मेहनत करना होगा और इसमें आपको एक एक टिप्स बताना होगा और ये वीडियो काफ़ी लंबी हो सकती है क्योंकि एक basic plan, critical lifting plan and tandem lifting plan, तीन लिफ्टिंग के बारे में मैं आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आपको एक भी पॉइंट मिस ना हो। तो फिर मिलते हैं इस वीडियो के आगे, आपको मैं स्टेप बाय स्टेप इसी वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। आप इस वीडियो को कंटिन्यू वॉच करते रहे। लिफ्टिंग प्लान बनाने से पहले आपको दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहला डायग्राम, जो आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं डायग्राम, और उसके बाद जो सेकंड है वो लोड चार्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये चीज़ आपको मिलेगा कहाँ से? या तो आपको crane के अंदर से मिल जाएगा या तो आपको ऑपरेटर से मिल जाएगा। तो इन चीज़ों से आप एक लिफ्टिंग प्लान बना सकते हैं। तो चलते हैं फिर वीडियो में आगे शुरू करते हैं किस तरीके से हम lifting plan.
Hello friend, जैसा मैंने आपको एक लिफ्टिंग प्लान के लिए आपको बोला था वीडियो के अंदर कि मैं आपको एक अच्छे से लिफ्टिंग प्लान बनाने के लिए सिखाऊंगा। तो इस लिफ्टिंग प्लान को बनाने के लिए हम लोग पहले यहाँ पर सारा कुछ आपको सामने दिखा रहा हूँ। ये पहले क्रिटिकल लिफ्टिंग है और उसके बाद ये लोड चार्ट है। लोड चार्ट के बारे में आपको बता रहा हूँ कि लोड चार्ट हम लोग किस तरीके से देखेंगे। सबसे पहला मैं ये चीज़ बता दूँ, सबसे पहला हम देख रहे हैं ये रेडियस है, ये पूरा रेडियस है इस तरीके से। और यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कैपेसिटी और ये सुपर लिफ्ट, crane के अंदर सुपर लिफ्ट, ये पहला ज़ीरो पर ज़ीरो कैपेसिटी पर इतना कैपेसिटी इस रेडियस में उठाएगा। 40 टन काउंटरवेट सुपर लिफ्ट का एक्स्ट्रा जो रहेगा वो इतना कैपेसिटी उठाएगा कुछ इस तरीके से। तो आज जो हम बनाने वाले हैं वो 80 टन सुपर लिफ्ट होगा और यहाँ पर सॉरी 120 टन हमने ये रखना है, 120 टन 120 टन और ये हमें 143.5, क्योंकि हमें उतना कैपेसिटी भी उठाना है 110 टन के आसपास, तो हमें ये कैपेसिटी लगेगा। तो इस तरीके से उसके बाद हम लोग समझ जाते हैं जो मेन पॉइंट है वो crane का बूम लेंथ होगा 60 मीटर, 24 मीटर जो जिप लेंथ होगा, और बाकी जो 30 मीटर जो मास लेंथ होता है, जो crane का बेस एरिया मास लेंथ जो एरिया जितना कवर करेगा वो लेना है। एंगल मेन बूम का 85 होगा, track width 7.25 m, counter weight 160 ton, 40 ton ये रहेगा अपना सुपर लिफ्ट का, और ये इसका सुपर लिफ्ट का जो एरिया रहेगा 15.5 एरिया डिस्टेंस मेंटेन करेगा। ये भी सुपर लिफ्ट भी 15 मतलब 15 मीटर रेडियस कवर करेगा। तो ये रहा हमारा लोड चार्ट, और जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये इस तरीके से लोड चार्ट जैसा भी मैंने आपको दिखाया, लोड चार्ट और डायग्राम जैसा आप स्क्रीन पर देखेंगे। सबसे पहले हम लोग crane कैपेसिटी के बारे में इसमें जानेंगे कि किस तरीके से हमें एक लिफ्टिंग प्लान बनाना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एक कॉलर crane लिख लेंगे, कौन सा टाइप का crane है, टायर माउंटेड है तो टायर माउंटेड कुछ है, जो भी टाइप का crane है हमें लिखना है। crane का क्या कैपेसिटी है, और जैसे मैंने 400 टन लिख दिया। और उसके बाद crane का मेन बूम जैसा मैंने आपको दिखाया कि 60 मीटर होगा तो 60 मीटर लिख दिया। लफिंग बूम कितना है वो लिख देना है। अगर mobile crane में लफिंग बूम नहीं होता है उसमें आपको ये छोड़ देना है ये जगह। आपको crane का मेन बूम लेंथ कितना है वो आपको पता करके इसमें लिख देना है। सेम यही lifting plan mobile crane में भी होगा, कॉलर crane में भी होगा। उसके बाद लिफ्टिंग हाइट कितना रहेगा, 20 मीटर पे उठाना है। इसके लिए कभी भी आपको जो लिफ्टिंग हाइट है, ये कोई भी सामान है आपका, कितने हाइट पर उठाकर इसको रखना है, तो ये सबसे ज़्यादा आपको जानना चाहिए। उसके बाद आपको लोड चार्ट ले लेना है। जैसा मैंने लोड चार्ट आपको बताया कि लोड चार्ट मैं 143.5 20 मीटर रेडियस में ले रहा हूँ। जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर 143.5 20 मीटर रेडियस में, तो मैंने भी यहाँ पर 20 मीटर रेडियस 143.5 कैपेसिटी ले लिया है। और इस कैपेसिटी आपको मालूम है कि crane कभी भी 100% इस कैपेसिटी को उठाता है 143.5 कभी भी, लेकिन हमें इसको सेव करना चाहिए। सेव हम लोग किस तरीके से करेंगे, तो आप जैसा देख रहे हैं ये कैलकुलेशन आप देखते रहे, कभी भी 143.5 MT उसके बाद मल्टीप्लाई 85% हमें ये आंसर आएगा। तो हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं, 143.5 जैसा ये कैलकुलेट किया हुआ है। उसके बाद मल्टीप्लाई 85% कितना आया आंसर, 121 टन .95975। जैसा आप देख रहे हैं 7 कितना है 121.975 MT matrix ton. तो ये हो गया। अब हमें मटेरियल कितने वेट का उठाना है, ये भी हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मटेरियल वेट होगा, टोटल लिफ्ट वेट हमें 114 टन उठाना है, 114 टन, 14 MT, sorry MT 114, 114 ton. उसके बाद इसमें 114 टन ये हुआ कैसे, क्योंकि ये वेट थोड़ा सा कम था, सॉरी ये टोटल वेट तो एक मिनट थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, इसको मैं काटूं और मैं 96 का वेट ले लेता हूं, क्योंकि अप्रोक्स ये सबसे ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि 96 है ही एक्चुअली, मैं आपको बताऊंगा आगे। तो ये लिफ्टिंग हुक सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इतना कैपेसिटी का जब उठा रहा है तो 10 टन का लिफ्टिंग हुक हमें बड़ा वाला लगाना है। सीलिंग डी शैकल हुक वगैरह सब मिलाकर जो भी लिफ्टिंग फ्रेम और रिंगिंग हुक, लिफ्टिंग फ्रेम भी इसमें रहेगा। तो शैकल सीलिंग्स, तो सबसे पहले 2 टन डाल देते हैं इसमें, 2 टन। उसके बाद 2 टन हमने इसमें डाला। 2 टन डालने के बाद हम लोग लिफ्टिंग फ्रेम भी है इसके अंदर, तो इसके अंदर हम लोग ऐड कर देंगे, नहीं सॉरी हम लोग चैन पुली ब्लॉक में ही कर लेंगे। रिंगिंग फ्रेम 6 मीटर रहेगा, इसके अंदर चैन पुली ब्लॉक वगैरह सब 6 MT, क्योंकि लिफ्टिंग फ्रेम भी है इसके अंदर। तो टोटल हमारे पास कितना वेट आ गया, तो हम लोग पूरा कैलकुलेट करेंगे इसमें प्लस क्या।
चलिए पहले हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। 96 प्लस फिर 10 प्लस 2 प्लस, यहाँ पर 2 है और 2 का कैपेसिटी हम लोग ले लेंगे सीलिंग रिंगिंग का। उसके बाद 6 टन हम लोग ये ले लेंगे, जो भी अंदर चैन ब्लॉक है, जैसे सीलिंग्स है, जो भी चीज़ यूज़ हो रहा है उसको ले लेंगे। तो टोटल जो आ रहा है 114, 114 टन ये टोटल आ रहा है। तो अब हम इसका कैलकुलेट करेंगे क्या कितने परसेंट में ये लिफ्टिंग उठ रहा है। तो हम लोग इसका कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले हम लोग इसका वायर रोप सीलिंग्स जो भी कैपेसिटी है उसके बारे में पहले हम लोग फिल करेंगे। उसके बाद मैं आपको इसका जो लिफ्टिंग जो परसेंट आएगा वो कितना आएगा वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग वायर रोप के बारे में लिखेंगे। 65 mm का वायर रोप हम लोग यूज़ कर रहे हैं। अगर आप कोई भी कैपेसिटी का वायर रोप यूज़ करेंगे तो आप उस तरीके से इसमें ऐड कर सकते हैं। बस ये नीचे से काफ़ी इजी है, बस आपको जस्ट इन्फॉर्मेशन डालना होता है कि आपने कितने mm का वायर रोप यूज़ किया, क्या एंगल यूज़ किया। जैसा अभी मैं यहाँ पर एंगल देख रहा हूँ, कौन सा एंगल हमें यूज़ करना है, बास्केट हिच, चोकर हिच, तो हम लोग इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे। ज़्यादातर हमें ध्यान रखना चाहिए 60 एंगल में ही हमें काम करना चाहिए, 60 to 45। अब जो सेकंड है वो 4 नोज का हम लोग सीलिंग्स यूज़ करेंगे। जैसा यहाँ पर आप देख रहे हैं। जो सेकंड है शैकल, हम शैकल कितना यूज़ करेंगे, क्या कैपेसिटी का होगा, तो उस तरीके से हम यहाँ पर एक डिटेल्स फिल करेंगे। उसमें सीलिंग में कितने लग होंगे तो वो इस तरीके से हमें इसमें भी फिल करना होगा, 4 लेग, 2 लेग या 3 लेग, कुछ इस तरीके से जैसा आप देख रहे हैं। नीचे का काफ़ी एग्जाम्पल और एक सिंपल सा है, बाकी जो भी चीज़ होते हैं सब ऊपर है, बस नीचे आपको एक डिटेल्स डालना होता है। तो जो नीचे वाला है इसको not applicable रखेंगे क्योंकि ये कॉलर crane है, इसके अंदर आउटरिगर पैड नहीं होता है, तो इसके लिए हम लोग इसको not applicable रखेंगे। नीचे वाला भी बिल्कुल सेम उसी तरीके से होगा, not applicable, but इसको हम लोग ब्लैंक छोड़ देंगे। और हम लोग जैसा अब ये देख रहे हैं, ये crane का आपको एक ग्राफ दिख रहा है, फोटो दिख रहा है, तो इसके अंदर सुपर लिफ्ट जो होगा, सुपर लिफ्ट कितना कैपेसिटी का होगा, तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं। या आप कौन कौन सा सीलिंग से लगाना चाहते हैं तो आप इसको कुछ ड्राइंग में आप यूज़ कर सकते हैं ताकि आपको एक अच्छे से इजी हो जाए। चलिए अब हम लोग कैलकुलेशन करना सीखेंगे। यूटिलाइजेशन कैलकुलेशन हम लोग किस तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पूरा टोटल वेट ऑफ कैपेसिटी ले लेंगे।
टोटल ऑफ वेट कैपेसिटी हम लोग जैसा अभी ले रहे हैं कैलकुलेशन में, उसके बाद हम लोग जैसे ये आप देख रहे हैं अभी हम टोटल करेंगे। टोटल पहले हम लोग कर लेते हैं 96 96 प्लस 10 टन जो हम लोग लिफ्टिंग फ्रेम का लिए 10 टन प्लस 106 2 टन प्लस फिर उसके बाद 6 टन प्लस, तो टोटल आ रहा है 114। तो अब हम इसको डिवाइड करेंगे, डिवाइड 143 143 मल्टीप्लाई 100। जब हम 100 से करेंगे तो ये लिफ्टिंग जो प्लान है 79.4% में हो रहा है। जैसा आप देख रहे हैं 143 करने के बाद जब हम लोग मल्टीप्लाई 100 से करेंगे तो ये जो लिफ्टिंग है वो 79.4% में हो रहा है। ये कैलकुलेशन आपको कभी भी याद रखना चाहिए, जब आप लिफ्टिंग करते हैं तो उस समय पर आपको इन चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो 79.4% पर ये जैसा आप कैलकुलेशन देख रहे हैं, तो चलो अभी हम करके बताएंगे प्रैक्टिकल, तो आप जान सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया टोटल वेट जो 114 आया हुआ है, जैसा आप ऊपर देख रहे हैं हम लोग 85% में किए हैं इसको। 85% में करने के बाद जो अभी हमारा जो कैपेसिटी आया है 114 टन ऊपर की तरफ, जैसा आप देख रहे हैं 114 टन। ये कभी भी हमें कोई भी जैसा लोड चार्ट के जो हिसाब से वो 100% crane इतना उठाएगा, लेकिन उसको सेफ्टी देने के लिए हम लोग ये ऊपर का कैलकुलेशन करते हैं। तो नीचे भी हम लोग आ जाते हैं, जैसा अभी हमने टोटल यहाँ पर देखा और देखने के बाद फॉर एक एग्जांपल मैं आपको नीचे कैलकुलेशन करके बता रहा हूँ। तो जैसा अभी हमने 114 114 टन डिवाइड हम लोग जो लोड हमारा जो load chart का जो कैपेसिटी है उसको करेंगे। 143 जो 85% से हमने निकाला उसको मल्टीप्लाई 100, जो हमारा आंसर आएगा वो 79.4% आएगा। ये जो लिफ्टिंग है ये आप परफेक्ट कर रहे हैं लिफ्टिंग, क्योंकि हम 85 से और सेफ में जा चुके हैं, तो आप इसमें कर सकते हैं। अगर आपको इसमें थोड़ा सा इफ़ेक्ट लग रहा है तो आप जो 100% का जो लोड चार्ट था जो पहले से, तो आप भी उसमें से भी ये सेम कैलकुलेशन कर सकते हैं।
जैसा अगर मैं 143, जैसे 114 ये टोटल वेट आया, डिवाइड 143, 143 के जगह पे अगर हम लोग जो उसका मेन कैपेसिटी है, अगर हम लोग जैसे 85 से जो हम लोग निकाले 121 टन 85 से निकाले हैं, तो उसमें हम लोग इसको भी ऐड कर सकते हैं या उसको ऐड कर सकते हैं, जैसा आपको पॉसिबल हो। लेकिन मैं इसको और ज़्यादा सेफ्टी देने के लिए इस तरीके से कैलकुलेशन किया हूँ। तो I hope इस वीडियो में आपने बहुत कुछ जाना। जैसा इस कैलकुलेशन में आप जैसा देख रहे हैं 75% से कभी भी कोई ऊपर लिफ्टिंग नहीं करना चाहिए, लेकिन कोई कोई कंपनी में 80% या 85% तक किया जाता है और वो एज पर कंपनी स्टैंडर्ड होता है। 85, 80, 75, 75 ऊपर से कभी भी नहीं होना चाहिए एज पर स्टैंडर्ड। तो I hope मैं भी इन चीज़ों का प्रैक्टिकल करता हूँ। और जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर सुपर लिफ्ट होगा, काउंटर वेट आपने कितना कैपेसिटी सुपर लिफ्ट डाला है, उसका क्या रेडियस है, तो उस रेडियस को आप मेंटेन कर सकते हो पीछे बैक साइड में। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं जैसा रेडियस है, आपको पूरा एरिया चेक करना पड़ेगा। जब 85 से ऊपर जाओगे तो आपको इसमें पूरा प्लानिंग कर सकते हैं, स्केच कर सकते हैं और नीचे कुछ नोट और कमेंट्स कर सकते हैं। जैसा यहाँ पे प्रीपेड किसने किया उसका साइन हो सकता है, कंसर्न इंजीनियर एंड जो ऑथराइज पर्सन है उसका यहाँ पर साइन हो सकता है। तो I hope इस वीडियो में आपने बहुत कुछ।